संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी अबू धाबी के क्राउन प्रिंस शेख अल नाहयान भारत के दौरे पर हैं और आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात कर रहे हैं... दोनों देशों के बीच द्विपक्षीय संबंधों को लेकर अहम चर्चा हो रही है... अबू धाबी के क्राउन प्रिंस राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से भी मुलाकात करेंगे और महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि देने राजघाट भी जा रहे हैं... क्राउन प्रिंस के साथ यूएई सरकार के कई मंत्री और कारोबारी प्रतिनिधिमंडल भी आया है... भारत और संयुक्त अरब अमीरात के संबंध बहुत घनिष्ठ हैं और खाड़ी देशों में यूएई भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार है। और इस पर ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे सहयोगी Umashankar Singh.
पीएम नरेंद्र मोदी और अबू धाबी के क्राउन प्रिंस शेख खालिद अल नाहयान के बीच अहम मुलाकात जारी है। ये हैदराबाद हाउस में नई दिल्ली के ये मुलाकात जो है वो हुई है। शेख खालिद पिछले साल मार्च में ही क्राउन प्रिंस बने हैं और क्राउन प्रिंस के तौर पर शेख खालिद अल नाहयान का ये पहला भारत दौरा है। भारत और यूएई के संबंध जो है ऐतिहासिक रहे हैं। इसमें पिछले कई सालों में नई गति आई है। जाहिर है कि उस रिश्ते को न सिर्फ बरकरार रखने बल्कि उसे और मजबूती से आगे बढ़ाने की जो कोशिश है वो इस दौरे में हो रही है। पीएम से मुलाकात के बाद शेख खालिद का बापू की समाधि पर राजघाट पहुंचकर श्रद्धांजलि देने का भी कार्यक्रम है और ये महात्मा गांधी के सिद्धांतों के प्रति यूएई की जो आस्था है उसका प्रकटीकरण है। कल यानी कि मंगलवार को शेख खालिद अल नाहयान जो हैं वो मुंबई में होंगे, जहां बिजनेस फोरम को संबोधित करेंगे। बिजनेस लीडर्स के साथ उनकी ये बातचीत जो है वो व्यापार और निवेश को बढ़ाने के लिहाज से काफ़ी अहम होगा। हाल के वर्षों में अगर देखें तो भारत और यूएई के जो संबंध है उसमें काफ़ी निकटता आई है। इसी साल पीएम जो है वो तेरह चौदह फरवरी को यूएई के दौरे पर थे और दो हज़ार पंद्रह से अब तक उनका जो यूएई का जो दौरा है वो सातवां दौरा था और पिछले एक साल में ही वो तीन बार यूएई जा चुके। तो इससे भी पता चलता है कि भारत यूएई को कितना तवज्जो दे रहा है। और अब जो अब अबू धाबी के जो प्रिंस हैं अल नाहयान, उनका भारत आना और पीएम मोदी से मुलाकात जो है वो भारत और संयुक्त अरब अमीरात के बीच जो है संबंधों को और मजबूती देने वाला कदम है। इस दौरे में दोनों देशों के बीच साझेदारी के नए क्षेत्रों के रास्ते खुलने की जो उम्मीद है वो जताई जा रही है। बातचीत के ब्यौरे जो है वो कुछ देर के बाद सामने आएंगे। लेकिन अगर हम बात करें दो हज़ार पंद्रह के पीएम मोदी के यूएई दौरे की, तो उस समय दोनों देशों के संबंधों को रणनीतिक साझेदारी के स्तर पर ले जाया गया और दो हज़ार सत्रह में दोनों देशों के बीच कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप पर दस्तखत हुआ और ये दोनों देशों के बीच जो है निवेश, व्यापार, कनेक्टिविटी, तकनीकी, ऊर्जा, शिक्षा, इन तमाम क्षेत्रों में, संस्कृति, इन तमाम क्षेत्रों में साझेदारी बढ़ाने में नींव का पत्थर जो है वो साबित हुआ। यूएई के साथ द्विपक्षीय व्यापार में काफ़ी इजाफा हुआ है। अगर दो हज़ार बाईस तेईस की बात करें तो दोनों देशों के बीच तकरीबन पचासी बिलियन अमेरिकी डॉलर का व्यापार हुआ है और दोनों देशों के बीच लेन देन में राष्ट्रीय मुद्रा यानी कि भारत की तरफ से रुपया और संयुक्त अरब अमीरात की तरफ से दिरहम में करने का जो, जो एक फैसला है वो लिया गया और दो हज़ार 22 में इसे लेकर आर्थिक साझेदारी समझौता जो है वो भी हुआ। भारत यूएई से तीसरा सबसे बड़ा ऊर्जा आयातक देश है और पिछले साल भारत ने यूएई से पहली बार भारतीय मुद्रा में कच्चा तेल खरीदा, तो ये भी अपने आप में ऐतिहासिक बात रही। द्विपक्षीय संबंधों के अलावा इस दौरे में मध्य पूर्व की जो हालत है उस पर भी चर्चा काफ़ी अहम है। इसराइल हमास जंग से जो हालात पैदा हुए हैं, हमास चीफ हानिया के तेहरान में मारे जाने के बाद ईरान और इसराइल में जो सीधी युद्ध की जो आशंका लगातार बनी हुई है, तो उन सब स्थितियों के बीच जो है इस पर भी बातचीत जो है वो एक अहम मुद्दा होगा। और मध्य पूर्व में युद्ध को, युद्ध की आग जो है ना भड़के, क्योंकि उससे पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था पर और ज़्यादा बुरा असर पड़ेगा। तो द्विपक्षीय रिश्तों के साथ साथ जो क्षेत्रीय मुद्दे हैं उस पर भी इस दौरे में बातचीत हो रही है और इसके नतीजे जो हैं, इसका जो ब्यौरा है वो कुछ वक्त बाद निकल कर सामने आएंगे।